नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज का हम लोगों का टॉपिक जो है ऑडियो वार्प। वार्पिंग कैसे कहते हैं और वार्पिंग का मीनिंग क्या है, ये हम लोग आज देखेंगे, और वार्पिंग किस लिए लगता है। तो देखिए, बहुत सारे लोगों के पास होम स्टूडियो है, जैसे कि स्टूडियो बना लिया है, इधर रिकॉर्डिंग भी हो रहा है, वोकल भी रिकॉर्डिंग हो रहा है, इधर फ्लूट भी रिकॉर्डिंग हो रहा है, और ये जगह mastering का जगह है, जैसे कि ये जगह पर आ, सब कुछ इक्विपमेंट्स है, जैसे कंप्यूटर हो गया और बहुत सारा बहुत गैजेट्स हो गया जो लगता है, साउंड कार्ड हो गया, स्पीकर हो गया। तो ये ऐसा टाइप का बहुत सारे लोगों को है। तो रनिंग जब रिकॉर्डिंग होता है, जैसे कि ये रूम में एक तबला लेके बैठा है, ये रूम में वोकल गाना गा रहा है, और ये रूम ये रूम में एक कीबोर्डिस्ट है, तो तीनों अलग अलग जगह पर है। तो तीनों हेडफोन में सभी सुन रहे हैं, तीनों तीनों का साउंड सुन रहे हैं, रनिंग ट्रैक थ्री ट्रैक्स में रिकॉर्डिंग हो रहा है। जब मैनुअली कुछ रिकॉर्डिंग होता है तब कुछ ऑफ सिंक हो जाता है। जैसे कि आ, आप लोग अगर कभी भी कोशिश करिएगा एक पूरा गाना क्लिक में बजाने के लिए, तो आप लोगों को लगेगा कुछ कुछ जगह पर हम लोग ठीक से जगह में एज पर द क्लिक हम लोग नहीं बजाया, तो ये आप लोगों को लगेगा। तो एज पर द क्लिक करने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ता है, क्वांटाइज करना पड़ता है। मिडी में ऐसा प्रॉब्लम नहीं होता। मिडी में क्या है, ऑटो क्वांटाइज का ऑप्शंस है, जैसे कि ये ए क्यू बोल के जो ऑटो क्वांटाइज अगर एनेबल हम लोग कर देंगे तो एज पर द क्वांटाइजेशन का टाइम का हिसाब से वो ऑटोमेटिकली चूज कर लेगा जो वन बाई सिक्सटीन है ना, वन बाई एट है ना, वन बाई फोर है ना, वन बाई टू है, वो अपने आप खुद चूज कर लेगा। तो उसका जो नियरेस्ट नोट्स होगा, तो नियरेस्ट नियरेस्ट जो नोट है तो वो नोट का जगह पर वो बैठा देगा उसको लेके। मगर वोकल में ऐसा नहीं है, वोकल में नहीं है, मतलब हम वेव में बोल रहे हैं, जो वेव फाइल होता है, एम पी थ्री फाइल होता है, इसमें ऐसा होता नहीं है, इसमें वार्पिंग करना पड़ता है। जैसे एक फ्लूट बजा है, जैसे हम कोशिश कर रहे हैं आप लोगों को समझाने का, एक दो तीन चार, ठीक है, एक नंबर बार, मतलब ये एक नंबर बार, ये दो नंबर बार, ये तीन नंबर बार और ये चार नंबर बार, ठीक है। किसी ने फ्लूट बजाया, जो जगह पर ऐसा ऐसा बजाया, मान लीजिए ये जगह जो है ना थोड़ा सा इधर होना चाहिए, तो ये जो डिफरेंस जो हो जाता है, तो ये डिफरेंस एक गाना में बढ़ के क्या होता है, बढ़ जाता है, मतलब डिफरेंस थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। तो वो गाना का एंड में हम लोग देखेंगे जैसे कि पूरा एक बार का चेंज हो गया है, थोड़ा सा फाइन ट्यूनिंग होते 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 अगर जाएगा तो वैसे ही होता है। लोहे को जब काटता है, लोहे लोहे को ही काटता है, तो का, काटने के लिए जाओगे तो एक दिन में नहीं होगा, दो दिन में नहीं होगा, एक महीने में नहीं होगा, एक साल में हो जाएगा, कट जाएगा। तो ऐसा बात है, जब इसका आप लोग देखोगे लास्ट तक जितना मतलब गाना का जो लेंथ है और लेंथ का हिसाब से थोड़ा सा बढ़ गया, नहीं तो थोड़ा सा बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, rhythm में नहीं आ रहा है, तो तब हम लोग वार्पिंग करते हैं, तो इसको वार्पिंग बोलते हैं। तो हम थोड़ा सा एक आप लोगों को टेस्टिंग के लिए दिखा रहे हैं, जैसे कि ये दो ट्रैक हम लिए हैं, इसको हम ऑफ कर देते हैं। दो ट्रैक लिए हैं, दो दो ट्रैक्स लिए हैं, तो ये हो गया, ये एक सारंगी बजाना है और एक ढोलक है। थोड़ा सा बजा, इतना दूर तक ही बजाएंगे, जैसे हम बजा के सुनाते हैं। ऐसा लग रहा है सब कुछ ठीक है, मगर हम जब इसको डबल क्लिक करेंगे, नहीं तो इसको जब जूम करेंगे तो देखिए जो जगह पर होना चाहिए as per the as per the beats as per the beats जो है उसके हिसाब से देखिए थोड़ा सा आगे है, ये थोड़ा आगे है, ये जगह में है, ये भी थोड़ा सा जगह में है, ये थोड़ा जगह है, ये थोड़ा आगे हो गया है। तो ऐसा टाइप का होता है जब गायकी होता है ना, इस टाइप का ही होता है। सारंगी बजाने में थोड़ा सा आ, उसका जो चलन है, मतलब उसका उसका जो आ, जैसे कि उसको जब बजाते हैं तो उसके हिसाब से ऐसे ही प्रॉब्लम हो जाता है, कभी कभी हो जाता है, फ्लूट में भी होता है, जो मैनुअल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं उसका साथ थोड़ा थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत हो जाता है। तो हम लोगों को इसको ठीक करना पड़ता है। तो ठीक कैसे हम लोग करेंगे, तो देखिए सीधा सा एक tips हम आप लोगों को बोल रहे हैं, इसको डबल क्लिक कर देंगे, ठीक है। डबल क्लिक कर देने के बाद नीचे में आ गया, तो नीचे में आ जाने के बाद हम लोग देख पा रहे हैं, तो इधर जो लेफ्ट साइड में है ये प्रो वर्जन में ही होगा, ठीक है, प्रो वर्जन में होगा। आ, इसका Cubase pro 10.5 pro 11 pro इसमें होगा। तो दूसरा वर्जन में भी होता है शायद, हमको लगता है जो वेरी ऑडियो है, very audio only pro version में है, ऑडियो वार्प भी प्रो वर्जन में होगा। और इसका जो नेक्स्ट जो वर्जन है, मतलब लोअर लेवल का जो वर्जन है उसमें भी मिलेगा, ऑडियो वार्प आप लोगों को मिलेगा। तो इसको ऑन करते हैं। इसको ऑन करने के बाद हम लोग जब काम करते हैं, इधर दो ऑप्शंस होता है, जैसे कि ऊपर का जो पोर्शन है ये मोड होता है, जैसे एक म्यूजिकल मोड होता है, एक लीनियर मोड होता है। और नीचे का जो पोर्शन है जैसे कि fish warp sorry free warp, ये जो होता है फ्री वार्प का मतलब है मैनुअली हम लोग कुछ वार्पिंग करें। तो वार्पिंग करने के लिए क्या करना पड़ा पड़ेगा, पहले हम लोगों को इसको क्लिक करना पड़ेगा। तो क्लिक जब करोगे तो देखो ये एक टाइमिंग का घड़ी का चिन्ह हो गया, इसको अगर ऑफ कर दोगे तो देखो कोई कुछ नहीं है, इसको ड्रैग करके आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो कुछ कोई भी जगह। मगर जब तुम इसको सिलेक्ट करोगे तो इस टाइप के घड़ी हो जा रहा है। तो हम लोगों को करना क्या है, बेसिकली करना जो है, जो जगह पर हम लोगों को लग रहा है, जो हाँ ये जगह पर ये, जैसे कि ये जगह, ये जगह पर ये बैठाना चाहिए, बैठना चाहिए था, तो इसको क्लिक करके इधर इधर क्लिक करो तो देखो एक येलो मार्किंग हो गया, ठीक है। वैसे ही आ, उसका हिसाब से अगर ये जगह पर भी जाएगा तो इसमें भी हम लोग एज पर द टाइमिंग उसका हिसाब से हम लोग मार्क लगा सकते हैं। तो ये मार्क लगा दिया, इधर भी मार्क लगा दिया। अगर हम लोगों को वार्पिंग करना ही है, थोड़ा सा इसको हम लोग आगे पीछे करेंगे, तो इसको थोड़ा सा ऐसा करेंगे, वार्पिंग हो गया। इसको भी थोड़ा सा ऐसा करेंगे, वार्पिंग हो गया, टाइमिंग में दे दिया। तो ये तो एक मैनुअल प्रोसेस है, एक इसका एक ऑटोमेटिक प्रोसेस भी होता है। तो ऑटोमेटिक प्रोसेस में क्या करना पड़ता है, इसको अंडू कर देता है, अंडू कर दिया। तो अभी हम लोग ऑटोमेटिक प्रोसेस में करने के लिए हम लोगों को म्यूजिकल मोड चूज़ करना पड़ेगा। उसके उससे पहले रेजोल्यूशन हम लोगों को देखना पड़ेगा, मतलब ये जो बज रहा है ये वन बाई फोर में चल रहा है कि वन बाई एट में चल रहा है, तो हम लोग इसको इनेबल कर दिया। इनेबल करने के बाद हम लोगों को रेजोल्यूशन सेट करना पड़ेगा। तो सेट करने के बाद जब हम लोग इसको वार्पिंग करेंगे तो देखिए इधर थोड़ा सा हम जूम आउट कर दिया है। अभी इसको स्विंग मोड को इनेबल करते हैं। स्विंग मोड मोड को जितना हम लोग इनेबल करेंगे, देखिए ऑटोमेटिक वार्पिंग हो रहा है, ऑटोमेटिक वो जगह ले ले रहा है, मतलब इसका पोजीशन जो है वो पोजीशन के हिसाब से वो ले ले रहा है। तो हम लोग इसको कितना करें, कितना दूर तक रखें और कितना हम लोग रीसेट भी कर सकते हैं, उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, रीसेट कर सकते हैं। मगर ये जब ऑटोमेटिक मोड में हम लोग म्यूजिकल मोड में डाल दिया है, तब हम लोगों का हाथ में कौन सा है, ये स्विंग ज़ीरो पॉइंट फोर ज़ीरो करने का बाद अगर हम लोग चाहे थोड़ा और भी होना चाहिए तो हम लोग थोड़ा सा हाथ में करेंगे, थोड़ा सा हाथ में कर देंगे जो जगह पर आना चाहिए। देखिए ऑटोमेटिकली स्नैप का माफी के जुड़ जा रहा है इधर, तो हो जा रहा है। इसको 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 ऐसा ऐसा करके कर देंगे, इसको भी ऐसा ऐसा करके कर देंगे। तो स्विंग भी हम लोग हंड्रेड परसेंट बढ़ा के भी कर सकते हैं, छोटा भी कर सकते हैं। स्विंग मोड में क्या होता है, ज़्यादा स्विंग करोगे तो इसका ना गायकी चेंज हो जाएगा। मतलब इसको अगर हम लोग पूरा फुल वर्जन में स्विंग कर देंगे, इसका जो नेचर है, जो बजाना आप लोग अभी सुना है थोड़ी देर पहले ही, तो उस टाइप का बजाना नहीं रहेगा, दूसरा टाइप का हो जाएगा। समझ गया, दूसरा टाइप का नेचर चेंज हो गया है। तो इसको थोड़ा सा हम लोग कम करेंगे, उतना उतना नहीं रखेंगे, जितना हो सके रखेंगे। मगर इसको सुनकर देखिए अभी क्या है, अभी गायकी ठीक से समझ पा रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो स्विंग उतना ज़्यादा करना नहीं चाहिए, जो हम लोगों को मतलब इसका जो नेचर है वो नेचर के हिसाब से हम लोग करेंगे, फिर हम लोग उसको बढ़ाएंगे, कम करेंगे, और एक मैक्सिमम लेवल तक हम लोग स्विंग में जाके उसके बाद हम लोग मैनुअली करेंगे। तो मैनुअली कोई भी जगह पर हम लोग क्लिक करके इसको एक येलो पॉइंट को ले सकते हैं, कोई भी जगह पर, मतलब एज पर द वार्पिंग कोई भी जगह पर लेके हम लोग इसको ले सकते हैं, कोई भी जगह पर इसको थोड़ा सा हिला भी सकते हैं। इसको फ्लेक्स बोलते हैं, जैसे कि हम लोग, आप लोग अगर लॉजिक यूज़ करेगा तो फ्लेक्स मोड बोल के एक मोड होता है, जिसमें हम लोग इसका थोड़ा सा नेचर भी चेंज कर सकते हैं, मतलब गायकी का नेचर भी चेंज कर सकते हैं, इसका अंदर में एक लेके इसको ऐसा ऐसा करके गायकी चेंज कर सकते हैं, तो ये भी हम लोग कर सकते हैं।
चेंज हो गया। तो ये हम लोग कर सकते हैं। और ये वार्पिंग मोड आप लोग जब करोगे तो आप लोगों का जो कंपोजिशन है, मतलब जो आप लोग बजा रहे हो, एक्चुअली क्या है, ज़्यादातर लोग क्या कर रहे हैं, आइदर स्टाइलस से, नहीं तो कोई सैम्पल्स लगा के, आ, नहीं तो कुछ कुछ जगह पर ऑनलाइन रिकॉर्ड करके भी करता है। तो जो लोग लाइव रिकॉर्ड करते हो, लाइव रिकॉर्ड करते हो मतलब स्टूडियो में सरंगी प्लेयर लेके, फ्लूट प्लेयर लेके, हारमोनियम प्लेयर लेके, तबला प्लेयर लेके जो लोग लाइव करते हो, जो लोग क्लिक पर गाना बजाते हो, तो उसके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम लोग सैम्पल्स ज़्यादा यूज़ करते हैं, सैम्पल्स में वार्पिंग हो होके ही आता है, क्योंकि बड़ा बड़ा कंपनी लोग जो सैम्पल्स बनाते हैं बहुत अच्छा बनाते हैं और वो एकदम वार्पिंग में ही बनाते हैं। उसका हंड्रेड एंड फाइव बी पी एम मतलब हंड्रेड एंड फाइव में ही वो मिलेगा, तो इस टाइप का हो जाता है। मगर जब हम लोग लाइव करते हैं, कुछ नया क्रिएशन करते हैं, तब हम लोगों को वार्पिंग का बहुत ज़रूरी है। तो ये हम बोला था, ये ट्यूटोरियल हम देंगे, तो इसके इसके बाद हम लोग दूसरा ट्यूटोरियल में जाएंगे। तो उससे पहले हम देख भी लेंगे कि कौन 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 सब्सक्राइबर ने क्या क्या हमको रिक्वेस्ट किया है। उसके बाद हम लोग दूसरा चैप्टर में जाएंगे। तब तक के लिए आप लोग थोड़ा इसको देख लीजिए और आप लोग हो सके तो इसको थोड़ा सा टेस्ट करके भी देखिए, आप लोग जो कर रहे हो वो ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा है। करने का बाद आप लोगों को मालूम पड़ेगा, हाँ ठीक है, जो पहले जो था अभी आ, आ, और बहुत ही सारा बहुत ही ज़्यादा रियल हो जा रहा है, रियलिस्टिक बज रहा है, तो ये बहुत अच्छा लगेगा। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video.